Financial Risk Manager यानी FRM, ये क्वालिफिकेशन एग्जैक्टली क्या होता है, किसने करना चाहिए, किस कंपनी में काम कर सकते हो ये करने के बाद, कितनी सैलरी मिलती है, हर एक चीज आज के वीडियो में समझेंगे। हमने रिसेंटली cfa पर जो वीडियो बनाया था उसके कमेंट सेक्शन में और हमारे डीएम में बहुत से लोगों ने ये सवाल पूछा कि भैया FRM क्या होता है। cfa पे जैसे वीडियो बनाया था वैसे FRM पे भी बना दो, काफी हेल्प हो जाएगी। तो हम आ गए बनाकर। FRM माने Financial Risk Manager. ये भी सीए और cfa की तरह एक डेजिग्नेशन होता है जो आप आपके नाम के आगे लगा सकते हो। इसे इशू किया जाता है global association of risk professionals के द्वारा। ICAI, CFAI, इसकी तरह GARP भी एक बॉडी है जो बेसिकली ग्लोबली Risk Professionals का एक एसोसिएशन यानी एक कम्युनिटी की तरह फंक्शन करता है। जो सारे लोग इंश्योरेंस, बैंकिंग, एसेट मैनेजमेंट के रिस्क डिविजन्स में काम करते हैं वो जनरली इस एसोसिएशन का एक मेंबर होते हैं। बेसिकली ये कम्युनिटी उन सारे लोगों के लिए है जो बैंकिंग, इंश्योरेंस, अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के रिस्क डिविजन्स में काम करते हैं। तो यही चीज आपको देखने मिलती है FRM के केस में। ये बेसिकली एक ऐसा डेजिग्नेशन है जो प्राइमरीली फाइनेंशियल रिस्क पर फोकस करता है। अगर आप FRM कर देते हो तो आप फाइनेंशियल रिस्क की असेसमेंट में क्वालिफाई हो जाते हो। साथ ही एक और मेजर चीज होती है जिसे बोला जाता है बाजल नॉर्म्स, मतलब ये कुछ रूल्स होते हैं जो ग्लोबली बैंक्स ने फॉलो करने होते हैं। बेसिकली ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक बैंक एक पर्टिकुलर टाइप का लोन कितने सारे लोगों को दे सकती है। मान लीजिए एक बैंक है जिसने बहुत ज्यादा रिस्क वाले लोन्स दे रखे हैं हर एक इंसान को, तो ऑब्वियस सी बात है उस बैंक के लिए रिस्क बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो ये बाजल नॉर्म्स जो होते हैं इनके साथ कंप्लाई कर रही है या नहीं एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ये देखना भी FRM का काम होता है। FRM की एग्जाम्स कौन सी सारी चीजें टेस्ट करती है, अगर मैं आपको ये बताऊंगा तो आपको एक बेहतर आइडिया आ जाएगा कि FRM का जो रोल है वो किस चीज से रिलेटेड होता है। FRM की दो पार्ट की एग्जाम होती है। जो पार्ट वन होता है वहां पर चार सब्जेक्ट्स होते हैं, foundations of risk management, quantitative analysis, financial markets and products और valuation and risk models. Basically वो सारे लोग जो FRM करते हैं इनका प्राइमरी इंटरेस्ट ये होता है इंस्टीट्यूशन को हेल्प करना, ये समझने में कि वो जो सारी इन्वेस्टमेंट्स करता है, जैसे ऑपरेट करता है, इसमें कितना ज्यादा रिस्क है। अब देखिए जब भी कोई कंपनी फंक्शन करती है वहां पे अलग-अलग टाइप के रिस्क होते हैं, जैसे रेगुलेटरी रिस्क हो गया, ऑपरेशनल रिस्क हो गया, फाइनेंशियल रिस्क हो गया, और ये सारी जो रिस्क होती हैं वो उस कंपनी के अर्निंग्स को कैसे इंपैक्ट करती है, उनके कैश फ्लोज को कैसे इंपैक्ट करती है, ये सारी चीजें हेल्प करते हैं समझने में FRM। FRM का जो सारा करिकुलम होता है वो mainly stress testing, risk assessment, फिर वैल्यू एट रिस्क जैसे कॉन्सेप्ट समझता है। अब ये कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली क्या होते हैं आपको अभी समझने की जरूरत नहीं, शॉर्ट में आपको अगर बताऊं तो सिंपल है, मतलब एकदम ओवर सिंप्लीफाइड एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए एक बैंक है, बैंक ने कुछ लोगों को लोन दे रखा है। अब इनमें से कितने ऐसे लोग हैं जिनकी डिफॉल्ट करने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, अगर ये डिफॉल्ट कर जाते हैं तो बैंक के अर्निंग पर कैसे इंपैक्ट पड़ता है। अगर इन सारे लोगों में से बीस परसेंट लोग एट रैंडम डिफॉल्ट कर जाते हैं तो उससे अर्निंग्स पे कैसे इंपैक्ट पड़ता है। अगर कल को रिसेशन आ गया, आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट्स भी बढ़ा दिए, तो ऐसे एक हाई स्ट्रेस सिचुएशन में बैंक के अर्निंग्स पर कैसे इंपैक्ट पड़ेगा। अगर ये सारी चीजें आपको इंटरेस्टिंग लगी और आपको ऐसा लगता है कि यार मैं देखना चाहूंगा कि क्या मैं इन सारे जवाबों को आंसर कर सकता हूं, तो शायद FRM आपके लिए सही कोर्स है। अब आते हैं नेसेसरी बैकग्राउंड की तरफ। आपकी करंट डिग्री कौन सी होनी चाहिए अगर आप FRM परस्यू करना चाहते हो तो। देखिए टिपिकली FRM जो होता है वो आपके अंडर ग्रेजुएट डिग्री के साथ में या फिर उसके बाद किया जाता है। अब हमें हर रोज ऐसे सवाल आते हैं कि भैया मैं एमबीए कर रहा हूँ, साथ में FRM कर लूँ या नहीं, मैं बीबीए कर रहा हूँ या मैं बीएमएस कर रहा हूँ, मेरी इकोनॉमिक्स की डिग्री है, मेरे लिए FRM सही होगा या नहीं। देखिए, अगर आपको FRM करना है ना तो तीन मेन बैकग्राउंड्स है जो अगर आपके हैं तो आप कर सकते हो। अब यहाँ पर कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, इन तीन बैकग्राउंड्स के अलावा अगर आप कोई डिग्री कर रहे हो तो भी आप जाके FRM कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन आपको कहाँ काम करना है। उसी के साथ आपके इंटरेस्ट कैसे हैं, आपकी हिस्ट्री कैसी रही है, आप पास्ट में कहाँ काम कर चुके हो। लेकिन अगर इन तीन बैकग्राउंड्स के बारे में बात करूं तो सबसे पहले है कोई भी finance मेजर। जैसे मान लीजिए आपने एक बीबीए कर रखा है या फिर आपने बीएएफ किया है या फिर इवन इकोनॉमिक्स। बेसिकली अगर आपकी अंडर ग्रेजुएट डिग्री या फिर आपकी करंट पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री भी किसी भी finance डिसिप्लिन से रिलेटेड है तो आपके लिए FRM सही होगा, प्रोवाइडेड आप रिस्क के फील्ड में काम करना चाहते हो। इसके बाद दूसरा है कोई भी मैथमेटिकल या फिर क्वांटिटेटिव फील्ड। मान लीजिए आपने एक डिग्री करी है इकोनॉमेट्रिक्स में या फिर आप डेटा साइंस में पढ़ते हो या फिर आपकी क्वांटिटेटिव एनालिसिस के रिलेटेड एक डिग्री है, आपने बीएससी कर रखी है इन स्टेटिस्टिक्स। अगर बेसिकली आपका कोई भी मैथमेटिक्स रिलेटेड बैकग्राउंड है तो भी आप FRM कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आपको finance में मोर स्पेसिफिकली रिस्क के फील्ड में स्विच करना है तो यहाँ पे आपके लिए FRM एसेंशियल भी होगा। या फिर सिंपली अगर आपको अपना प्रोफाइल और स्ट्रॉन्ग करना है, फॉर एग्जाम्पल बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बीएससी करते हैं स्टेटिस्टिक्स में, इसके बाद ये जाकर काम करते हैं डेटा साइंस के डिवीजन में for let's say insurance company. अब इंश्योरेंस कंपनी के लिए तो FRM वैल्यूएबल होता है, तो जब ऐसा इंसान जाकर FRM परस्यू करता है तो उस कंपनी को और बेहतर कैंडिडेट मिलता है। तो ये हुआ दूसरा पाथ जहां पे आपका बैकग्राउंड क्वांटिटेटिव रहा है। तीसरा एक पाथ है जहां पे आप कोई भी finance रिलेटेड डेजिग्नेशन परस्यू कर रहे हो। यहां पर FRM आपके प्रोफाइल को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है। दैट इज अगर आप सीए कर रहे हो, cfa कर रहे हो, सीएस कर रहे हो, ऐसा कोई भी प्रोफेशनल डेजिग्नेशन परस्यू कर रहे हो तो आप FRM भी कर सकते हो ऑन द साइड. अब मैंने ऑन द साइड ये शब्द क्यों यूज किए, ये आपको समझेगा जब मैं आपको इस एग्जाम के पैटर्न के बारे में और डिफिकल्टी लेवल के बारे में बताऊंगा। अब देखिए, जो सारे मेजर प्रोफेशनल डेजिग्नेशन होते हैं जैसे सीए, सीएस, cfa, यहाँ पे आपको तीन एग्जाम्स देने होते हैं, लेकिन FRM की केस में आपको सिर्फ दो देने हैं। अब ये क्यों? इसलिए नहीं क्योंकि ये कोर्स बिल्कुल वैल्यूएबल नहीं है, कोर्स बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल है इन द राइट सर्कल्स, लेकिन ये इसलिए क्योंकि ये कोर्स बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड और स्पेसिफिक है। मतलब यहां पर आप रिस्क मैनेजमेंट इस डिसिप्लिन के अंदर एक डीप डाइव कर रहे हो और आप सिर्फ और सिर्फ इस एक डिसिप्लिन के बारे में हर एक चीज सीख रहे हो। अब ये इतना ज्यादा स्पेसिफिक और कॉन्सेंट्रेटेड है, ये बाकी किसी भी डिसिप्लिन पे टच नहीं करता, इसीलिए ये दो एग्जाम में हो जाता है। तो आपको तीन की जगह दो एग्जाम प्रिपेयर करना है। उसी के साथ ऑन एवरेज जो सारे कैंडिडेट्स FRM की पार्ट वन और पार्ट टू एग्जाम पास कर देते हैं वो बताते हैं कि हम ऑन एवरेज 200 से 250 घंटे पढ़ाई करते थे, विच मींस अगर आप दिल लगाकर दो घंटे प्रॉपरली पढ़ते हो ना हर एक दिन, तो आपकी FRM की एक एग्जाम चार महीने में निकल जाएगी और आपका जो टोटल प्रोग्राम होता है वो आठ महीने में यानी एक साल से भी कम के अंदर निकल जाएगा। इसी के साथ आपको FRM की पार्ट वन या फिर पार्ट टू में किसी भी कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स या ऐसे टाइप क्वेश्चंस को आंसर नहीं करना। आपके जो सारे क्वेश्चंस है वो एमसीक्यू बेस्ड होते हैं। आपको पार्ट वन के लिए हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चंस आंसर करना है और पार्ट टू के लिए सिर्फ एटी। तो इन सारी चीजों के बेसिस पर हमने कहा ऑन द साइड. अब सीए को ऑन द साइड करना या फिर cfa को ऑन द साइड करना ये कंप्लीटली अलग गेम होता है, लेकिन FRM किया जा सकता है प्रोवाइडेड आप प्रॉपरली दिल लगा के पढ़ाई करते हो। अब चलिए सैलरी की बात करते हैं। FRM कैंडिडेट्स जो होते हैं वो हाईली स्पेशलाइज्ड फील्ड्स में काम करते हैं, इसीलिए इनकी स्टार्टिंग सैलरी भी ज्यादा होती है। ऑन एवरेज बहुत कम एक्सपीरियंस वाले FRM कैंडिडेट्स की salary easily seven to nine lakhs per annum से स्टार्ट करती है। और जैसे आपकी एक्सपीरियंस और सीनियरिटी बढ़ती है, this can go as high as thirty lakhs per annum, and this is only because of the specialised nature of the program. अगर आप FRM करने के बाद एक टेक कंपनी में जाके काम करते हो जिसका finance से कोई लेना देना नहीं है, तो वहां पे आपके FRM की ज्यादा वैल्यू नहीं होगी। ये वैसी ही बात है कि जो सारे cfa चार्टर होल्डर्स होते हैं वो प्रीमियम कमांड कर पाते हैं सिर्फ और सिर्फ एसेट मैनेजमेंट और रिसर्च की इंडस्ट्री में। वही सेम प्रिंसिपल आपको FRM के लिए रिस्क की केस में देखने मिलेगा। अब एक और पॉइंट यह है कि ये cfa, CA और एमबीए से कैसे अलग है। देखिए, सबसे पहले एमबीए को साइड में रखते हैं क्योंकि एमबीए ये मेनली एक मैनेजमेंट फोकस्ड रोल है। अगर आपको कॉर्पोरेट finance में काम करना है, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में काम करना है, तो जाके एमबीए आपके लिए एक अच्छी डिग्री होगी। एक एमबीए finance ग्रेजुएट के लिए रिस्क के डिविजन्स में काम करना है थोड़ा अनयूजुअल होता है। फिर आई बात सीए की। सीए जो है वो प्योरली ऑडिटिंग और अकाउंटिंग रिलेटेड कोर्स होता है। सीए में भी आपको रिस्क मैनेजमेंट, स्ट्रेस टेस्टिंग, इन सारे चीजों पर फोकस नहीं किया जाता। लेकिन इसी के साथ कई सारे ऐसे सीएज होते हैं या फिर सीए के स्टूडेंट्स होते हैं जिन्हें रिस्क मैनेजमेंट में काम करना है, तो वो FRM को as an added qualification pursue करते हैं। एंड लास्टली cfa जो है वो प्योरली एसेट मैनेजमेंट फोकस्ड होता है। अब cfa में भी रिस्क रिलेटेड बहुत सारे प्रिंसिपल्स आपको सिखाए जाते हैं। इनफैक्ट एसेट मैनेजमेंट के फील्ड में तो आप रिस्क को बहुत अच्छे से समझोगे अगर आप cfa परस्यू कर रहे हो। लेकिन दैट्स अबाउट इट। आप बैंकिंग, इंश्योरेंस, इन सेक्टर्स में जो रिस्क मैनेजमेंट जरूरी होती है इसके बारे में नहीं सीखोगे। अगर आपको इन सेक्टर्स के रेलेवेंट चीजें सीखनी है तो FRM would be a better choice. Anyway, इसके अलावा अगर आपके कोई भी डाउट्स है तो उन्हें कमेंट्स में पूछिए। वीडियो वैल्यूएबल लगा तो सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in the next one.